और आप लोग यहां पर देख पहुँगे भाई कितना कमाल का यह desktop लग रहा है लगी नीरा कि हम लोग यह सारी चीज़े टर्मिक्स के अंदर चला रहे होंगे वाव भाई आपको लग रहा है नहीं हम लोग यहां पर VS Code को रन कर सकते हैं यहां पर मैंने VS Code के उपर क्लिक कर दिया है और आप लोगों को यहां पर VS Code देखने को मिलेगा आई हम लोग थोड़ा सा चला के देख लेते हैं कि हमारा VS Code कैसे चल दा है सोचो कंप्यूटर की जरूरती नहीं बीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं इस पूरी वीडियो का क्रेडिot एक स्पेश्यल आदमी को देना चाहूँगा उसका मैंने CHANNEL YouTube पर देखा और उसकी वीडियो को मैंने देखा वह भी TurboOC entonces vra organizers बनाता है और बहुत ही कमाल की वीडियो बनाता है और मैंने ये वीडियो उसी की वीडियो को देख करके सीखा है और इसके अंदर जो फाइल का मैं यूज करूँगा वो उसी की वीडियो की फाइल है ठीक है एक टेक्स्ट फाइल जो है वो मेरी है बाकी सारी फाइल उसी की वीडियो की फाइल है तो मेक शूर अगर आपको टर सबस्क्राइBald DECK सकते हैं बहुत कम हैं बट इसका जो कॉन्टैंट वो बहुत यच्छ है हिंदी में कॉन्टेंट नहीं हैं बहुत हमें इस ही की वीडियो से सीखरगों को सिखाने जारूं तो भाई जो की और इजसरे में कॉपी कर रहा sound प्लीज उसको support जरूर मिलना चाहिए तो make sure अगर आपको termics में interest है एक बार इसका channel जरूर चेक कीजिएगा ठीक है? आई हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को follow करने से भी पहले आपको simple से क्या करना है pin comment में जाना है, तीन files की download link है तीनों file को download कर लेना एक backup file होगी, एक text file होगी और एक script file, ठीक है? तीनों file को download करना internal storage में रख लेना और उसके बाद जैसा ऐसा मैं कर रहा हूँ वो सारे काम को करना है, ठीक है? चलो, मैं मान की चलता हूँ कि आपने तीनों files को download कर लिया है अभी हम लोग start करेंगे अपने tutorial को ठीक है? चलो, अभी हम लोग क्या करते हैं simple से termics के अंदर आ जाते हैं और आपको सबसे पहले करना है text file को open, ठीक है? मैंने एक text file के भी link दे रखी है आपको क्या करना है? सबसे पहले उस text file को open करना है ठीक है? यहाँ पर जहाँ से देख सकते है debian neon करके text file है इसको आप लोगों को open कर लेना है और एक चीज़ याद रखीएगा इस text file के अंदर मैंने कुछ note लिख के रखा है यह make sure आप लोग पड़ लीजेगा मैं फिर भी एक बार समझा दे रहा हूँ कई बार लोग apt update करते है या फिर कोई भी package को download करते है apt install करके अगर कभी भी apt install करते वक्त आपको add रहा है तो आप लोग एक बार pkg का use कर सकते है ठीक है जैसे apt होता है वैसे pkg install भी आप कर सकते हो या फिर pkg update भी कर सकते हो यही चीज मैंने यहाँ पे notes के अंदर लिख रख किये तो आप लोग make sure एक बार notes को जरूर पढ़ा करो ठीक है हम लोग क्या करते है step by step चलते है सबसे पहला हमारा step होगा apt update या फिर pkg update करना ठीक है आप लोग भी जल्दी से जाईए अपने termics के अंदर और यह जो pkg update वाला command है इसको डाली और इसको run कर दिये ठीक है आपको कुछ भी नहीं करना है यह पूरा command मैंने automatic बना कर रखा है यहाँ पे आपको yes no वगयरा कुछ नहीं करना बस एक बार run कर दीजिए छोड़ दीजिए सारा का सारा काम हो जाएगा आपका ठीक है तो हम लोग wait करते हैं जब तक यह command पूरी तरीके से complete हो जाता है तो बहुत बढ़ा हमारा जो pkg update और upgrade था ना वो बहुत यह अच्छे से हो गया है आए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने next command की तरफ हमारा जो next command है वो है pulse audio को install करने के लिए ठीक है तो मैं जानते हो क्या करूँगा simple से दो-दो command को copy कर ले रहा हूँ आप चाहो तो one by one भी कर सकते हो मैंने दो command को copy कर लिया है ठीक है time बचाने के लिए तो मैं क्या करता हो simple से यहाँ पे paste करता हूँ दोनों command को और enter कर देता हूँ और मैं वेट करता हूँ जब तक यह दोनों command बहुत ही अच्छे से execute हो जाते हैं तो बहुत बढया यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे कि हमारे जो दोनों command थे वह बहुत ही अच्छे से execute हो गए थे और आप चाहो तो one by one भी कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है अभी मैं क्या कर रहा हूँ simple से यह दो command को भी ले ले रहा हूँ अब आप चाहो तो तीन चार commands को भी ले सते हो बट देखो दो-दो command या एक एक कमांड को लेकर के करने का यह मतलब होता है कि आपको पता रहेगा कि किस जगह पर क्या error आया है ठीक है तो इसलिए हम लोग एक command या दो command लेकर के चलते हैं ठीक है मैंने यह दोनों command को यहाँ पर paste करके simple से इंटर कर दिया है और हम लोग फिर से wait करेंगे तो बहुत बढ़या यहाँ पर हमारे यह दोनों command भी complete हो चुके है अभी आपको पता यह सारे जो commands मैं यहाँ पर complete करा र ठीक है तो यह चीज भाई आपको पहले से करके रखना है और अभी हम लोग क्या करते पीरूट डिश्ट्रो को भी install कर लेते हैं और यहाँ पर भी मैंने reference के लिए लिख रखा है APT यूज करो या फिर PKG यूज करो दोनों काम एक ही करेंगे ठीक है तो यहाँ पर simple से आता हूं मैं इसको भी paste कर देता हूं और यहाँ से enter कर देता हूं ठीक है और इसको yes कर दूंगा पिरूट डिश्ट्रो बहुत बड़ा नहीं है बहुत ही छोटा सा है तो यह बहुत ही जल्दी हो जाएगा ठीक है यहाँ पर आप देख पाऊगे कि यह बहुत ही अच्छी से complete हो गया है अब हम लोगों का main काम आने वाला है ठीक है अभी main काम को करने से पहले make sure करना कि आटा दे रहा हूं चलो बहुत बढ़े हां अभी हम लोगोंने files की permission तो दे रखी है और हम लोग क्या करते है सिंपल से अपने empty manager के अंदर चले आते हैं अब यह जो empty manager है आप लोग जानते हो मैं बहुत समय से use कर रहा हूं यह मैं क्यों use करता हूं क्योंकि यहाँ पर मुझ नाम से मेरी website है वहां पर resource के section में आपको सारी चीज़े मिल जाएंगी empty manager भी वहां मिल जाएगा ठीक है तो मैं क्या करता हूं सबसे पहले जहां पर मैंने file को download किया ना कौन सी file को backup वाली file को याद रखिएगा कौन सी file कि मैं बात कर रहा हूं backup वाली file को जहां पर भी मैंने रखा है मैं उस जगह पर चला जाता हूं और simple से location को पूरा कर लेता हूं copy मैंने simple से क्या क्या copy बहुत बढ़े हां मैंने location कर ली copy और अभी आ जाता हूं मैं अपने termx के अंदर ठीक है यहां पर आननेक बास सबसे पहले मैं एक बार clear कर लेता हूं उसको और clear करनेक बात मैं मैं एक बर करूंगा cd cd से क्या होगा चेंज डेरेक्टरी हम लोग इसको चेंज करके अपनी जो फोन की इंटरनल स्टोरेज है ना वहां पर लेके जाएंगे सिम्पल से cd मैंने लिखा और उसके बाद मैंने पाथ को कॉपी किया था उसको यहां पेश्ट करके इंटर कर दिया ठीक है जैसी हम लोगं ने इंटरनल स्टोरेज थी वहां आ गाए अभी मैं क्या करूंगा aremos करूंगा office करने से क्या होगा ls लिखकर कि मैंने इंसर किया ls ठीक है ls करने सिक होगा जो भी इंटर्नलष जो होगा ँदर डाटा है आपका वह उसारा थे यहाँ न्यक्त लिख डिखना है पी रूट कि कि enfin ऑ ठीक है पीरूट डिश्ट्रो स्पेलिंग ध्यान से रखना और उसके बाद हम लोग लिखेंगे रिस्टोर ठीक है आप लोग स्पेलिंग का ध्यान रखा करो बहुत साय लोग मेरे पास टेलिग्राम पर स्क्रीन शॉर्ट को शेयर करते हैं जिसमें मैं देखता हूं उनकी स्पेलिंग का ृषक कशरी बहुत ध्यान रखो ठीके पीरूट डिश्टो र्रिस्टोर यहां पर आपको लिखना है और रिस्टोर किसको करना से समझ लिजे रिस्टोर आपको करना वही बैक universal का睡्ड़ क्हुति यह वाली बैक अप देखा योब क्रकि रखा यह बैक अप पेस्ट ठीक है मैंने इसका नाम पेस्ट कर दिया बट पेस्ट करने से भी पहले यहां पर धियान से देखिए यह जो डेबियन लिखा है ना इसके आगे डॉट और स्लैश लगाना मत बोलना डॉट लगा करके इंटर कर दोगे तो यहां पे जानते हो क्यों होगा यह जो पीर को मैं आपको बताता हो क्या करना है आपको simple से क्या करना है यहां से side से एक new session ऊपें किया अभी आपका यह जो session ऊपें हुआ होगा यह यहांपे द्धान से देखो यह हमारे phone के internal storage में open हुआ है but हम लोग क्या लिखिएimmersi सीडी क्या लिखेंगे सीडी और सीडी लिख करके जैसे इंटर करेंगे ना यहां पर जहां से दिखो डॉलर का सेक्षन मतलब हम लोग टर्मेक्स की रूट डिरेक्टरी में आ गए अभी आपको क्या लिखना है पी डबलू डी तो जैसे आप लोगों ने पी डबलू डी किया करा लोगा आपको एक फाइल को आपको ट्रांसफर करना तर्मेक्स के अनदर अब आप सोच रहोगा भई हम लोग सारा काम तो टर्मिक्स में कर रहे है नहां आपने भाई फथीन को डाउնर किया था एक टेक्स्ट फाइल थी जो तो आपको क्या करना है उस script file को internal storage से copy करके termix की storage में डालना है ध्यान से समझ लो internal से copy करके termix में डालना है कैसे करोगे ध्यान से देखो यहाँ पर यह वाली script है हमारी ठीक है तो हम लोग यह जो पूरी file है ना इसका पूरा नाम copy करेंगे ठीक है मैंने copy किया और copy करके cp के आगे paste किया चलो बहुत बढ़े हाँ पेस्ट कर दिया अब हम लोगों को क्या करना है यहां पे ध्यान से देखो यह जो new session हम लोगों ने खोला था यहां पे हम लोगों ने location मागी चीज़ की ठीक है हम लोग क्या करेंगे simple से यह जो पूरी location है ना या फिर इसको path भी आप कह सकते हो इसको कर लेंगे copy और copy करने बा बहुत बढ़िया अभी हम क्या करते simple से इंटर करेंगे और जैसे आप लोगों ने इंटर किया हमारी जो file थी वह बहुत अच्छे से copy हो चुके हमारे termx की directory के अंदर ठीक है अभी आपको क्या करना है simple से लिखना है cd क्या लिखना है cd और इंटर कर देना है तो जैसे clear हो गया अभी हम लोग termx की main directory के अंदर है अभी आपको क्या करना है एक बार ls लिखना है lsa जो भी directory के अंदर की चीजे होंगी वो बाहर आ जाएंगी simple से ls लिखा यहां पर आप ध्यान से देख पाऊगे कि file यहां है अगर यह file यहां नहीं है इसका मतलब आपने सही से copy नहीं किया है तो make sure यहां पर ls लिखने पर यह file होनी चाहिए ठीक है अभी हम लोग क्या करेंगे इस file को permission देंगे chmod plus okay यहां पर plus x और उसके बाद हम लोग लगाएंगे यहां पर एक स्टार ठीक है chmod plus x और एक स्टार और simple से इंटर कर देंगे जिससे कि यह file green color में हो जाएगी हम लोग एक बार फिल से ls करते हैं जैसे ls किया यहां पर आप लोग देखोगे कि हमारी जो file थी वह बहुत ही अच्छे से green color में हो गई चलो बहुत बढ़या अभी आपको क्या करना है simple से इस file को run करना है ठीक है बट इ termex x11 app क्या है यह कहां से मिलेगा तो भाई मेरी जो termex के playlist है ना उसको जाओ उसको देखो उसके अंदर इतनी वीडियो मैंने इसके उपर बना दी है कि मैं क्या बता हूं तो वहां पर आपको इसका solution मिल जाएगा कि यह app कहां से मिलने वाला है सब उसके अंदर है ठीक है तो मैंने पेश कर दिया और अगर मैंने और आपने सारे कमांड को सही से लिखा होगा सारी चीजों को सही से डाउनलोड किया होगा तो यहां पर without any error यह चल जाएगा ठीक है और कोई भी दिक्कत आए वैसे दिक्कत आएगी नहीं बट कोई भी दिक्कत आए तो भाई description में चले में धना यह अपने आप खुल गया और सबसे पहले कुछ इस टाइप का black screen रहेगा आपको चिंता नहीं करना है और यहां पर ध्यान से देखो एक करसर आजाएगा मौफ का ठीक है और उसके बाद असली खेल तो अब है ठीक और यहां पर ध्यान से देख सकते हो यह पूरा से खुल गया है और अगर एक चीज में और आपको बता दे रहा हूं इसको थोड़ा सा डेमोंस्ट्रेट करने से भी पहले एक चीज में आपको एक और बता देता हूं अगर किसी में भी यह तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूत नहीं है आपको सिंपल से टर्मेक्स 11 के अगर आपको अपने आप नहीं खुलता है तो कोई दिक्कत नहीं है आपको सिंपल से अगरना है टर्मेक्स 11 के उपर क्लिक करना है और बूम बाम यह बहुत ही अच्छे से यहां पर खुल जाएगा और इसको मैं बढ़ा कर लेता हूं तो आप देख सकते हूं कितना प्यार का desktop लग रहा है भाई बहुत ही गजब का इसके अंदर आपको VS Code मिल जाएगा मैं सिंपल से इस VS Code के उपर क्लिक कर देता हूं ठीक है एक काम करता हूं को पहले थोड़ा सा सेटप कर लेता हूं सेटप आप लोगों को मैं करना सिखा चुका हूं तो मैं जानती हूं क्या करन चिमत लगाना ठीक है अब हम लोग इसको ओपन करते हैं और इसको मैं बड़ा कर लेता हूं और आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा आई हम लोग थोड़ा सा चला के देख लेते हैं कि हमारा VS Code कैसे चल रहा है सोचो कम्प्यूटर की जरूरत ही नहीं हमारा फोन है फोन चे अंदर ही सारा काम हो जाएगा ठीक है यहां पर मैं क्लिक कर ले रहा हूं और फोल्डर वगरह यहां से ओपन हो सकता है और एक्स्टेंशन के ओपर जड़ा क्लिक कर लेते हैं देखते हैं extensions आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं और यहां पर थोड़ा सा टाइम लग रहा यह time इस वज़ा से लग रहा है क्योंकि हम लोग भाई एक phone के अंदर सारी चीजों को कर रहे है तो थोड़ा सा time तो लगना है और यहाँ पर आप देख पाऊगे कि सारी की सारी चीज़े बहुत ही अच्छे से आ रही है तो यह सारी चीज़े बहुत ही कमाल की लग रही है ठी हमारा ब्राउजर कैसा लगता है ठीक है यहाँ पर आप ध्यान से देख पाऊगे कि यह भी खुल गया है और इसके उपर सबसे पहले मैं YouTube खुलता हूँ और मैं सिंपल से क्या करता हूँ एक वीडियो को रन करता हूँ और जड़ा ओडियो को मैं देख लेता हूँ कि चल र पता नहीं आप में audio आ रही है कि नहीं आ रही है बट मेरे में तो फिलाल audio नहीं आ रही है अभी इसका solution क्या है यह चीज मुझे ढूंडनी पड़ेगी खुद से जहां तक हम लोगों ने audio से related सारी चीजों को install तो करी दिया था बट फिल भी audio नहीं आ रही है अब मैं क्या क चिंता की कोई बात नहीं है अगर आपके में भी audio नहीं आ रही तो प्लीज यहां पर YouTube वगएरा मत देखने लगना यहां पर अपना जो भी काम वगएरा करना है वह करो ठीक है मैं जैसे इसका audio का कुछ भी मतलब पता चलता है कि कैसे इसको fix किया जाए मैं एक video निकाल दू अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो मेरे समझाने का तरीका पसंद आए हो तो मेक शूर मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजेगा और साथ साथ मैं फिर से बोल रहा हूं ध्यान से देख लीजे इसके चैनल को देखो जो अच्छे चैनल्स होते है ना पतन कि उनके पस सब्सक्राइबर कम होता है क्योंकि भाई यह लोग मतलब तारे जमीन पे ठीक है तो यह लोग तारे जमीन पे तो प्लीज सपोर्ट दिखाओ ध्यान से इनका चैनल देख लो कोई पेड प्रमोशन नहीं है या फिर इन्होंने आके मेरे से कहा नहीं है अच्छा कॉंटेंड मुझे कहीं दिखता है तो मैं चाहता हूं वह सब के पास पहुंचे ठीक है मैं खुद सीख करके क्यों बैट हूं सब लोग सीखें सब पढ़े सब बढ़े सब का साथ सब का विकास है कि नहीं तो वहीं मेरा नारा है और मोदी जी कभी वहीं नारा है सब्सक्राइब कर सकते हैं मैंने कर रख है आपकी मर्जी है आप करना चाहो कर लो नहीं तो कोई बात नहीं ठीक है चलो तो फिर हम लोग मिलते है अपने अगली कमाल की वीडियो में हेलो मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मेरा एक और चैनल है जिसके उपर मैं इसी टाइप की बहुत ही कमाल की रेर वीडियो पोस्ट करता हूं तो प्लीज आप लोग उसको भी जाकर चेकाओ कर सकते हैं उस चैनल के लिंक आपको डिस्क्रीप्शन और पिन कमेंट दोनों जगा मिल जाएगी झाल कर दोनों जाएगी